हमारे देश के अंदर और अगर हम बात करें मीडिया की तो वहाँ पे एक टॉपिक बहुत चलता है और वो टॉपिक है LoveJihad का, जिसको आपने अभी कुछ दिनों में नेशनल मीडिया पे कभी ना कभी सुना होगा। अगर हम बात करें LoveJihad की तो उत्तर प्रदेश सरकार ने इसके खिलाफ अपनी कैबिनेट में एक ऑर्डिनेंस पास किया है। लेकिन जहाँ तक अगर हम बात करें और स्टेट्स की तो Himachal Pradesh के अंदर भी एक ऐसा ही एक्ट है। अगर कोई भी पर्सन शादी के लिए अपना धर्म बदलता है तो वो जो है वो नल एंड वाइड मैरिज होती है। तो वो एक्ट कौन सा है, उसकी धाराएं क्या कहती हैं, कितनी सज़ा उसके बाद मिलती है, ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर और सुप्रीम कोर्ट इसके बारे में क्या कहता है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैं हूं दिनेश संधू। अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस एक्ट का नाम है the Himachal Pradesh freedom of religion act 2019। हालांकि इस एक्ट को 2007 में लाया गया था, लेकिन 2019 के अंदर इस एक्ट में अमेंडमेंट हुई है। ये बहुत छोटा सा एक्ट है जिसके अंदर 16 सेक्शंस हैं। तो अगर हम इस एक्ट की बात करें तो इस एक्ट के सेक्शन 3 में बात की गई है, कोई भी पर्सन अगर कन्वर्ट करता है या फिर अटेम्प्ट करता है कन्वर्ट करने की, इधर डायरेक्टली और otherwise, any person from one religion to another by use of force और बाय इंड्यूसमेंट और by any other fraudulent means और by marriage, not shall any person abet any such conversion. अगर हम 2019 से पहले की बात करें तो इस सेक्शन में मैरिज वर्ड यूज नहीं होता था। 2019 में अमेंड इसको किया गया है और मैरिज वर्ड को यहाँ पे जोड़ा गया है। अगर मैरिज के लिए भी कोई धर्म परिवर्तन करता है या फिर अटेम्प्ट करता है तो वो इस सेक्शन के तहत एक अपराध माना गया है। अगर हम पनिशमेंट की बात करें तो सेक्शन 4 में पनिशमेंट की बात की गई है। इसके लिए पनिशमेंट है not less than 1 year extend to 5 year, मतलब कि उसको एक साल से लेके 5 साल तक की सजा हो सकती है। अगर जहां पे बात आती है माइनर की, वीमेन की या फिर person belonging to scheduled caste और शेड्यूल्ड ट्राइब, तो वहां पे सजा को बढ़ाया जा सकता है और वो सजा हो सकती है not less than 2 years extend to 7 years, मतलब कि 2 साल से लेके 7 साल की सजा इसमें हो सकती है और फाइन भी दोनों में हो सकता है। अगर हम बात करें सेक्शन 5 की, अगर धर्म परिवर्तन सिर्फ और सिर्फ किया गया है मैरिज के लिए और उसके बाद कोई भी पार्टी वहां पे ऑब्जेक्शन रेज करती है या फिर कोर्ट में पिटीशन दाखिल करती है तो वो मैरिज जो है वो नल एंड वॉइड होगी। इस एक्ट में जो ऑफेंसेस होंगे वो कॉग्निजेबल ऑफेंसेस होंगे और नॉन बेलेबल होंगे। अगर हम बात करें कॉग्निजेबल की तो ये वो ऑफेंसेस होते हैं जहां पे पुलिस ऑफिसर आपको विदाउट वारंट अरेस्ट कर सकता है।
अभी इलाहाबाद हाई कोर्ट की एक बड़ी इंपॉर्टेंट जजमेंट आई है, शायद आपने कहीं ना कहीं पढ़ ली होगी वो, और मैंने उसका स्क्रीनशॉट अपने Telegram Channel पे भी शेयर किया था। और वो जजमेंट थी right to choose a partner of a choice a fundamental right. अपने पार्टनर को चूज करना आपका एक फंडामेंटल राइट है, और अगर धर्म परिवर्तन किया गया है सिर्फ और सिर्फ मैरिज के लिए तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ये जजमेंट इलाहाबाद हाई कोर्ट की आई थी। अगर हम बात करें सुप्रीम कोर्ट की, सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट केस है हदिया मैरिज केस। इस केस की साइटेशन है शफीन जहां वर्सेस अशोकन के एम। अगर हम जजेस की बात करें तो इस केस में जो जजेस थे वो थे justice Deepak Mishra, justice D Y Chandrachud और जस्टिस अजय मानिकराव कनविलकर। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था right to change of faith is a part of fundamental right of choice, मतलब कि आपको अपने फेथ को चेंज करने का आपका अपना एक अधिकार है जिसको मूल अधिकार में शामिल किया गया है, कोई भी आपसे उस अधिकार को नहीं छीन सकता है। तो हमने आज समझा इस वीडियो के अंदर Himachal Pradesh freedom of religion act क्या कहता है, उसकी धाराएं क्या कहती हैं, सज़ा कितनी मिलती है और इलाहाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट क्या थी जो रिलीजन को लेके आई थी और सुप्रीम कोर्ट का कहना इसके बारे में क्या है। तो ये सब चीज़ें हमने जानी इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, या फिर अगर आप ये चाहते हैं कि नेक्स्ट वीडियो मैं उस टॉपिक के ऊपर बनाऊं तो आप वो भी कमेंट कर सकते हैं। चैनल Subscribe नहीं किया तो कर दीजिए ऐसे ही लेटेस्ट लीगल अपडेट के लिए। Thank you and thanks for watching.